नमस्कार स्टूडन्ट, आगे हमने देखा विशेशन किसे कहते हैं, विशेशन क्या है, विशेशन के बारे में हमने देखा, उसके बाद विकारी विशेशन और अविकारी विशेशन के बारे में देखा, आज हम आगे देखेंगे विशेशन के प्रकार, विशेशन के कितने प्रकार है गुण वाचक विशेशन, दुश्रा है संख्या वाचक विशेशन, चत्था वाचक विशेशन, मात्रा सुचक विशेशन, सार्व नामिक विशेशन विशेशन के पांच प्रकार है पहला प्रकार है गुण वाचक विशेशन गुण वाचक विशेशन मा सानो सानो समावे स्थाई ए आपने जोईए गुण वाचक विशेशन गुण दर्सावे छे जैम के सुन्दर, खराब, चोखु, उचु, काडु, सफेद, जाडु, ठंडू, तीवर, समझू, लोबी, कुरूर, दयाडू, मुख्य, दायू, विशाड, अजानियू वगेर। गुण वाचक विशेशन हमें गुण बताता है जैसी कि व्यक्ति के गुण से हम उसे पहचानते हैं। उसी प्रकार गुण वाचक विशेशन हमें व्यक्ति या किसी चीज का गुण हमें दर्शाता है। विशाल और नसमझने वाला। यादी का समावेस गुण वाचक विशेशन में होता है जो हमें गुण बताता है। गुण वाचक विशेशन आपने व्यक्ति मा रहेला कि कोई वस्तु ना गुण दर्शावेचे। विशेशन का दूश्रा प्रकार है संख्या वाचक विशेशन हमें संख्या बताता है। संख्या वाचक विशेशन के भी तीन प्रकार है। पहला साधी पूर्ण संख्या वाचक विशेशन में बताता है। साधी संख्या है एक दो पच्या वाचक विशेशन में देखने को मिलता है। उसके बाद है क्रमिक संख्या वाचक। क्रम एक के बाद एक, जो क्रम दर्शाता है वो संख्या वाचक विशेशन छे। जे क्रम बतावे छे ए संख्या वाचक विशेशन छे जो हमें क्रम दर्साता है वो शंख्या वाचक विशेशन है जे क्रम बतावे छे ते क्रमिक संख्या वाचक विशेशन छे जेमके पहलू, बीजू, दस्मू, छेलू वगेरे क्रमिक संख्या वाचक हमें क्रम दर्साता है पहला, दूसरा, दस्वा और आखरी यादी यादी का समावेश क्रमिक संख्या वाचक विशेशन में होता है जो संख्या वाचक विशेशन का दूसरा प्रकार है क्रमिक संख्या वाचक विशेशन उसके बाद है तीसरा संख्या स्वाचक विशेशन वो भी हमें संख्या ही दरसाता है पर इसमें थोड़ा ज़ादा ध्यान रखना परता है संख्या स्वाचक विशेशन एटले पा, अर्दू, पौण, सवा, डोल वगेर एनो समावे संख्या स्वाचक विशेशन में पा यानि थोड़े से भी कम अड़्धू, इटले के आधा, पौन, आधे से थोड़ा जादा, सवा और देर, एदी का समावेस संख्यास वाचक विशेशन में होता है, संख्या वाचक विशेशन के तीन प्रकार है, 1. साधी पोन संख्या वाचक विशेशन, 2. क्रमीक संख्या वाचक विशेशन, 3. संख्यास वाचक विशेशन, इसके बाद विशेशन का तीसरा प्रकार है, जठ्वाचक विशेशन, जठ्ठा वाचक विशेशन ए जठ्थो दरसावे छे, जठ्था मा बस्तु आपणे खरीड ये छे, एवी रीते यापणे जठ्थो बतावे छे, जठ्था वाचक विशेशन मा बहुं, थोडु, गणु, ओछु, वधारे, वगेरेनों समावेस थाईचे, जो जठ्था वाच वाचक विशेशन है उसमें हमें जथा दर्साता है जैसी कि हम बहुर सारी चीज खरीते हैं जठ्थे में जैसे बोरी में कोई भी चीज बहुत ज़ादा खरीतते हैं उसका समावेश जठ्थे में होता है जठ्था वाचक विशेशन में बहुत थोड़ू घणू ओच्छू वधारे वगेरेनों समावेश थाई चे जठ्था वाचक विशेशन में बहुत थोड़ा बहुत ज़ादा कम बहुत ज़ादा वगेरे का आधिका समावेश होता है जठ्था वाचक विशेशन में उसके बाद विशेशन का चोथा प्रकार है मात्रा सुचक विशेशन जो मात्रा का निर्देश करता है मात्रा सुचक विशेशन जे मात्रानों निर्देश करे जे मात्रा इटले के ओच्छु साव तद्दन घेरू वगेरेनों जेमा समावेस थाई जे इने मात्रा सुचक विशेशन कहें चे, मात्रा सुचक विशेशन मां आचू, घेरू, साव, तदन वगेरेनों समावेस्था चे, मात्रा सुचक विशेशन हमें मात्रा बताता है, मात्रा का शुचन करता है, कोई चीज कितनी मात्रा में हमारे पास है, वो हमें बताता है, उच आचु यानि पतला गेरू एटले गेहरा साव यानि थोड़ा तदन उससे भी थोड़ा कम वो सब हमें मातरा दरसाता है हमें कोई चीज का उपियों कितनी मात्रा में करना है वो हम बोलते है वो है आच्छु, गेरु, साव, तदन वगेरें का मात्रा शुचक विशेशन में समावेश होता है उसके बाद विशेशन नों पांचमों प्रकार छे सार्वनामिक विशेशन जो सब के बारे में है सार्वनामिक विशेशन सार्वनामिक विशेशन वो हमें नाम दर्साता है जैसे कि मारू तारू आपनों तेनों तेमनों वगेरे सार्वनामिक विशेशन सर्वनाम दरसाता है जैसी कि मेरा तेरा अपना उष्का उनका वगेरे सार्वनामिक विशेशन हमें बताता है हम एक बार फिर्चे देखेंगे विशेशन के प्रकार पहले हमने देखा विशेशन कीसे केते है और विकारी विशेशन और अविकारी विशेशन के बारे में हमने थोड़ी जानकारी प्राप्त की अब हम देखेंगे विशेशन ना प्रकार, विशेशन ना पांच प्रकार छे, गुण वाचक विशेशन जी आपने गुण बतावे छे, संख्या वाचक विशेशन जी आपने संख्या बतावे छे, जथा वाचक विशेशन यानि कोई वस्तु आपने खरीदी छे एनो जत्तो કેટલો છે એ આપણને જતા વાચક વિશેશન બતાવે છે માતરા સુચક વિશેશન જે આપણને માતરા દરસાવે છે કોઈ વસ્તુ આપણે કેટલી માતરા મા ખરીદી છે એ સારવ નામીક વિશેશન એ બદધા માટે પ્રવજ જાઈ છે સા ગુણ વાચક વિશેશન માં થાય છે ગુણ વાચક વિશેશન માં સુંદર ખરાબ ચોખુ ઉચુ કાડુ સફેદ જાડુ થંડુ તિવ્ર સમજુ લોપી ક્રૂર દયાડુ મુખ્ય ડાયું વિશાળ જાણ્યું બદા વ્યક્તિમાં કે વસ્ટુમાં રહેલા ગુણ છે જે ને આપણે ગુણ વાચક વિશેશણ કહીએ જે આપણને ગુણ બિજો પ્રકાર છે સંખ્યા વાચક વિશેશણ એ સંખ્યા ડરસાવે છે આપણને સંખ્યા બતાવે છે એ છે સાધી પૂણા સંખ્યા વાચક વિશેશણ માં એક બે પચાશ સો હજાર જેવી સંખ્યાનો સમાવે સથાય છે જે સા સામાં એક પચી એક જેક યાવે છે ક્રમિક સંખ્યા વાચક વિશેશણ છે ત્યાર પચી સંખ્યાસવાચક સમાવે સ્થાય છે ત્યાર પછી વિશે સણનો ત્રિજો પ્રકાર છે જથા વાચક વિશેશન કોઈ વસતુ આપણે ઓચુ વધારે વગેરેનો સમાવેશ થાય છે ત્રા ત્યાર પછી છે માત્રા સુચક વિશેશન પશે જાણો ચોથો માત્રા સુચક વિશેશન કહીએ છે વિશેશનનો પાંચમો પ્રકાર છે સારવ નામિક વિશેશન જેમાં સારવ કેટલે બધુજ દરસાવે છે સારવ નામિક ઇટલે મારુ તારુ આપણુ તેનુ તેમનુ વગેરેનો સારવ નામિક વિશ થાય છે સાદી પોણે સંખ્યા વાચક વિશેશન ક્રમિક સંખ્યા વાચક વિશેશન અને સંખ્યાસ વાચક વિશેશ તાયા સાઓ સામિશઊ વાચપ શામાંજે સદે સંર સંરજાચિ સંરાચાય સિં સામામાંને સાતરાંાંઉઝએ